हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हो तो मैं डॉक्टर Anuj goswami आपका अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, मलद्वार के अंदर जितनी बीमारियां हैं या इससे जुड़े जितने भी लक्षण होते हैं उन सबको समय समय पे हम आपके सामने लेके आते रहते हैं। और हमारी कोशिश होती है फ्रेंड्स कि मलद्वार के रोग को लेके और क्षार सूत्रा को लेके समाज के अंदर जितनी भ्रांतियां फैली हुई हैं वो पूर्ण रूप से और हंड्रेड परसेंट खत्म हो सके। फ्रेंड्स, आज जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो ये है कि कभी-कभी बहुत से पेशेंट्स कंप्लेन करते हैं कि सर मेरे को मोशन के रास्ते के आसपास अचानक दर्द बनना शुरू हुआ, मैं बिल्कुल स्वस्थ था, तो सर ये दर्द बनना शुरू हुआ, ये क्या हो सकता है और ये किस चीज़ के अंदर कन्वर्ट हो सकता है। तो आज इसी मोशन के रास्ते के चारों तरफ अचानक किसी भी तरह का गांठ का बनना, अचानक किसी भी तरह का पस का भरना या फोड़े फुंसी का बनना, ये क्या हो सकता है और इसका समाधान क्या है। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं अपनी वीडियो। पेशेंट बिल्कुल ठीक है, स्वस्थ है, अपनी दिनचर्या बिल्कुल नॉर्मल तरीके से जैसे सब लोग जीते हैं बिल्कुल उस तरह से चल रहा है। मॉर्निंग का शाम तक का अपना सारा शेड्यूल नॉर्मल लेके चलता है। लेकिन क्या होता है, अचानक मॉर्निंग में उठता है या किसी भी टाइम कभी भी मोशन के रास्ते के पास दर्द होना स्टार्ट हो जाता है। अब दर्द होना जो स्टार्ट हुआ है, पेशेंट के दिमाग में क्या होता है कि ये कोई नॉर्मली छोटा मोटा इन्फेक्शन होगा। वो दर्द स्लोली स्लोली बढ़ना शुरू होता है। फिर वो दर्द बढ़ता बढ़ता इतना तेज बढ़ता है कि पेशेंट को फीवर आना स्टार्ट हो जाता है। फीवर आते आते पेशेंट को डर लगने लगता है कि मेरे को ये अचानक क्या बीमारी हुई। जब पेशेंट चेक कराने जाता है डॉक्टर को, तो डॉक्टर कहता है कि ये पेरी एनल एब्सिस है। पेरी एनल एब्सिस क्या होती है? मल द्वार के आसपास किसी भी तरह का इन्फेक्शन एक साथ इकट्ठा होके पस के रूप में बन जाना, उसी को ही पेरी एनल एब्सिस कहते हैं। अब इसके दो रूप हो सकते हैं। पेरी एनल एब्सिस के साथ साथ कभी कभी पेशेंट को अचानक फोड़ा फुंसी मलद्वार के आसपास बन जाता है, तो इस तरह की सिचुएशन जो भी बनती है ये सब इमरजेंसी में बनती है। पेशेंट उसको डायग्नोज करने में प्रॉब्लम ये होती है कि पेशेंट उसको पहचान नहीं कर पाता और डॉक्टरों के अकॉर्डिंग वो केवल केवल पेरी एनल एब्सिस या फोड़े फुंसी का इलाज करा रहा होता है। अगर वो डॉक्टर प्रोक्टोलॉजिस्ट होगा जो इस डिपार्टमेंट का एक्सपर्ट है, तो वो आपको क्लियर कट पहले ही बता देगा कि सर ये जो एब्सिस बना है या फोड़ा फुंसी बना है ये हंड्रेड परसेंट फिस्टुला के अंदर कन्वर्ट होगा। पेशेंट इस चीज को समझ नहीं पाते, जिसकी वजह से वो एक आम डॉक्टर के पास चले जाते हैं। अब आम डॉक्टर के पास जाने के बाद क्या होता है कि वो पेशेंट को नॉर्मल एंटीबायोटिक्स का एक कोर्स देता है, पेन किलर्स दे देता है या एंटीबायोटिक्स इंजेक्शन इंजेक्शन पे डाल देता है। तो पाँच सात दिन रेगुलर ट्रीटमेंट लेने के बाद वो क्या होता है, किसी किसी पेशेंट का वो कम हो जाता है, साइलेंट हो जाता है। पेशेंट को लगता है कि मैं ठीक हो गया। और किसी किसी पेशेंट को जब वो अनकंट्रोल हो जाता है तो बहुत से सर्जन्स या डॉक्टर बोलते हैं कि भाई आपका ऑपरेशन होगा, आप ऑपरेशन जाके करा लो।
पेशेंट का आईएनडी कर दिया जाता है, जिसको बोलते हैं इंसिजन एंड ड्रेनेज, मतलब उस पस को या उस गंदे को निकाल दिया जाता है ऑपरेट के द्वारा। पेशेंट को तुरंत रिलीफ मिल जाता है, पेशेंट को लगता है कि मैं कंप्लीटली ठीक हूं। अब पेशेंट जब बिल्कुल ठीक हुआ, कुछ दिन का एंटीबायोटिक का कोर्स चला, कुछ दिन उसकी ड्रेसिंग वगैरह हुई, एक महीना दो महीना रेगुलर चलने के बाद पेशेंट को लगा कि अब मैं कंप्लीटली ठीक हूं। लेकिन होता क्या है कि वो कुछ दिनों के बाद उसी पर्टिकुलर पॉइंट से फिर एक उसी तरह का या तो कोई फोड़ा बनेगा या पस का डिस्चार्ज किसी पर्टिकुलर एक एरिया से निकलना शुरू हो जाएगा। तो पेशेंट को लगता है यार ये क्या हुआ, मैंने अपना ऑपरेट करा भी लिया है लेकिन फिर दोबारा बना। तो वो चीज जो मैं बताना चाहता हूं वो ये है कि मोशन के रास्ते के पास किसी भी तरह का पेरी एनल एब्सेस बनना, फोड़ा फुंसी बनना हंड्रेड वन परसेंट फिस्टुला के अंदर कन्वर्ट होता ही है। तो इसलिए अगर इस तरह की प्रॉब्लम बनती है तो आपको सबसे पहले ये डिटेक्ट करना है, ये डायग्नोस करना है कि जो आपका डॉक्टर है क्या वो मलद्वार का स्पेशलिस्ट है और क्या वो आपका ट्रीटमेंट प्रॉपर रूप से कर पाता है। अगर आपने ये डायग्नोस कर लिया, ये पहचान कर ली कि आपका सामने वाला डॉक्टर इसी डिपार्टमेंट का है, तो फिर आपको किसी भी तरह से घबराने वाली बात नहीं है, क्योंकि वो उसका ट्रीटमेंट आईएनडी तो करेगा ही करेगा, उसका इंसिजन भी करेगा, गंद भी निकालेगा और साथ के साथ उसका फिस्टुला के जैसे ट्रीटमेंट भी स्टार्ट कर देंगे, जिसका बेनिफिट ये मिलेगा कि उसको जो दोबारा रिपीटेशन होता है पेशेंट को बीमारी का, वो नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, आज वीडियो बनाने का हमारा मकसद ये था कि मल द्वार के आसपास अचानक इस तरह का दर्द बनना, अगर ऐसी प्रॉब्लम किसी को भी बनती है, मोशन के चारों तरफ सूजन आना, फोड़ा फुंसी बनना, तो आप अपने नियरेस्ट क्षार सूत्रा विशेषज्ञ या प्रोक्टोलॉजिस्ट को दिखाएं, क्योंकि इसका समाधान केवल प्रॉपर रूप से वही कर सकते हैं। अगर आप मॉडर्न सर्जन के पास जाओगे तो वो इसकी मॉडर्न सर्जरी करके निकाल तो देंगे, लेकिन वो दोबारा रिपीट होगा। ठीक है, तो आज तो हमारी वीडियो बनाने का मकसद फ्रेंड्स यही था कि हम आपको ये बता सके कि इंटरनली मलद्वार के अंदर जो प्रॉब्लम बनती है, जो इमरजेंसीज बनती है, उसके अंदर आपको क्या करना चाहिए और कहाँ जाना चाहिए। फ्रेंड्स, आज तो हमारी वीडियो में इतना ही है। अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, किसी भी तरह की आपकी क्वेरी हो तो, और हमारी वीडियोज को शेयर जरूर कर दिया करें, क्योंकि ये एक पब्लिक अवेयरनेस का चैनल है, लोगों को जागरूक करने का चैनल है। आपके साथ साथ किसी दूसरे का भला हो जाए, शेयर जरूर कर दें। जय हिंद, जय भारत।